नमस्कार दोस्तों, अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या आप डीमोटिवेट नहीं होते हैं, आप स्ट्रेस में नहीं आते हैं, आप तनाव में नहीं आते हैं। तो मेरा जवाब यही है कि मैं भी होता हूँ, मैं भी परेशान होता हूँ, मैं भी बहुत बार डीमोटिवेट हो जाता हूँ। और शायद ही ऐसा कोई इंसान होगा पूरे पृथ्वी पे जो डीमोटिवेट नहीं होता होगा। अंतर यह है कि मैंने उससे बाहर आने की कला सीख ली है कि कैसे आप डीमोटिवेशन से बाहर आके फिर से अपने आप को उसी एनर्जी, उसी ताकत पे लाइए कि अपने आप गोल की तरफ आगे बढ़ सकिए, अपने एम की तरफ आगे बढ़ सकिए। और उसके पीछे कारण यह है कि मुझे अपने आप पे ट्रस्ट है। मैंने अपने आप पे भरोसा करना सीख लिया है कि अगर मैंने कुछ डिसाइड किया है जीवन में तो वो सही है और मैं सफल होऊंगा। अपने गोल पे, अपने ड्रीम पे बिलीव करना बहुत बड़ी बात है। मोस्टली लोग, जो लोग असफल हैं जीवन में, वो अपने ड्रीम पे, अपने आप पे ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, अपने आप पे भरोसा नहीं रख पाते हैं कि हाँ मैं सफल हो पाऊंगा। जेफ बेजोस जो अमेजन कंपनी के मालिक हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही। जब शुरुआती दौर में उन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया था 1994 में, तो अमेजन बहुत बड़ी फ्लॉप रही। लगभग 4-5 साल के बाद सभी मीडिया हाउसेज, उनके परिवार के लोग, सब लोग बोलने लगे कि तुमने गलत डिसीजन लिया है, ये तो फ्लॉप कॉन्सेप्ट है। और हमेशा जेफ बेजोस ने ये कहा कि एक नया कॉन्सेप्ट है, इसको समय लगेगा और ये बहुत अच्छा ग्रो करेगा। और आज फैक्ट है, 2024 में अमेजन दुनिया की सबसे ज़्यादा अर्निंग वाली कंपनी है और हम सब अमेजन को यूज़ कर रहे हैं। अगर उस वक्त उन्होंने दुनिया की बात सुनकर, छोटे से असफलताओं को देखकर अपने आप पे भरोसा नहीं किया होता, अपने बिलीफ सिस्टम को उन्होंने नहीं माना होता, तो आज वो कहीं आम आदमी की तरह जीवन जी रहे होते, आज हम लोग उनके बारे में चर्चा नहीं कर रहे होते। तो हमेशा अपने आप पे भरोसा रखिए। मेरी भी कहानी कुछ ऐसी ही है, बहुत बड़ी तो नहीं है, बहुत छोटी कहानी है उनके सामने। लेकिन जब मैंने अपने आप पे भरोसा किया कि नहीं, मेरा आखिरी अटेम्प्ट है, मैं इस बार अपनी पूरी एनर्जी लगा के इस मैदान में उतरूंगा। सबने मना किया कि अरे बेवकूफ़ हो, जो लोग 10 साल से तैयारी कर रहे हैं वो सफल नहीं हो पा रहे हैं, तुम आखिरी अटेम्प्ट में ही उतर रहे हो फील्ड में, मैदान में, और तुम सफल हो जाओगे। मुझे लगा कि नहीं, पढ़ने से ही होगा और मैं इतना पढ़ूंगा, इतना पढ़ूंगा कि अगर नहीं हुआ तो मुझे अफसोस नहीं होगा कि मेरा नहीं हुआ। और अक्सर जो मैंने समय ख़राब किया, अपना 10 साल मैंने ख़राब किया, उसके लिए एक छोटी सी लाइन है, पंक्तियाँ, मेरी तो नहीं है, लेकिन मैं उस बारे सूट करता हूँ कि जो 10 साल मैंने बर्बाद किया, कि तेरे जाने का कुछ ऐसा असर हुआ है मुझ पर, तेरे जाने का कुछ ऐसा असर हुआ है मुझ पर कि तुझे ढूंढते ढूंढते मैंने खुद को पा लिया। तो उसके बाद मैंने जीवन में निर्णय लिया, जिस दिन रिजल्ट आया कि नहीं, अब और आगे जाना है। मैं अक्सर वो लाइन, एक और लाइन कहता हूँ कि ज़िंदगी के सफ़र में रास्ते कहाँ ख़त्म होते हैं, मंजिलें वही हैं जहाँ ख्वाहिशें थम जाएँ। तो मैंने सोचा कि नहीं, अब आज नहीं रुकना है। तो उसके बाद मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया, जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मैंने वीडियोस के माध्यम से सबके साथ शेयर करना स्टार्ट किया कि कैसे आप अपने आप पे बिलीव करके, भरोसा करके, मेहनत करके अपने जीवन को बदल सकते हैं, एक नया जन्म पा सकते हैं इसी जन्म में।
और उसी क्रम में आगे मैंने सोचा कि कुछ किताबें लिखता हूँ, जो भी मेरा एक्सपीरियंस है उनसे किताब लिखता हूँ। तो पहली किताब मैंने हिस्ट्री पर लिखना स्टार्ट किया, जो कि बहुत समय लगा, अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाया है। दूसरी किताब मैंने bpsc के एग्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए कि ऐसी कोई किताब होनी चाहिए प्रैक्टिस को, कि मेरा हमेशा से ये फोकस रहा कि पढ़ाई से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। तो उसी क्रम में मैंने इस प्रैक्टिस बुक को निकाला है, पंद्रह सेट हैं इसमें, और हर सेट को इस तरह से कवर किया गया है कि आपका पूरा का पूरा जो सब्जेक्ट है वो रिवीजन हो जाए, कोई ऐसा टॉपिक आपका नहीं छूटे जो कि इस प्रैक्टिस सेट के बाहर का कोई टॉपिक हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सवाल यहाँ से आएगा, सवाल यहाँ से फंसेगा, वो एग्जाम के बाद पता चलेगा कि सवाल आया कि नहीं, सवाल फंसा कि नहीं। और ये कहना बेवकूफ़ी है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है कि आपका वो टॉपिक कवर हो जाए, जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए, जो नया पैटर्न bpsc बना रहा है, उससे आपका सारा टॉपिक कवर हो जाए। इस किताब को अगर आप सॉल्व करते हैं तो आपका लगभग जितना 99.99 या मैं कहूँगा 100% टॉपिक आपका रिवाइज हो जाएगा। और इसके पीछे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है हर क्वेश्चन का, उसको पढ़ के आप एक नोट्स भी बना सकते हैं और आपको पता भी चल सकता है कि आपका ये टॉपिक छूट गया था पढ़ाई के दौरान। तो ये पंद्रह सेट है। इसके बाद एक current affairs की किताब ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट हो चुका है, 20 अगस्त 22 अगस्त को वो भी मार्केट में आ जाएगा। current affairs में एक चीज़ जो मैंने लैकिंग पाया कि बहुत सारे current affairs की किताबें हैं बाजार में और उनके साथ दिक्कत है कि वो सारा का सारा चीज़ डाल देते हैं। अब इतना सारा डेटा हो जाता है, दस हज़ार हमारे पास डेटा आ गया, अब दस हज़ार डेटा में से पढ़ना और रटना और समझना बहुत मुश्किल है। उसी के लिए मैंने एक कोशिश किया है कि जो नया पैटर्न है उसके हिसाब से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वही डालूं कि बच्चों को कंटेंट थोड़ा कम मिले कि वो अच्छे से मल्टीपल टाइम रिवाइज कर सकें और समझ सकें। तो दो ये चीज़ें हैं। और किताब आप जो भी बुक स्टॉल है सब जगह अवेलेबल कराने की कोशिश किया जा रहा है SRS Classes के द्वारा, और Amazon Flipkart पे भी लिस्टिंग होगा, और नहीं अगर उसके बाद भी है तो आप इस नंबर से फ़ोन करके और ऑर्डर कर सकते हैं, और फ्री डिलीवरी के माध्यम से उस किताब को भेजा जाएगा। तो बड़े मन से, बड़े क्या कहते हैं, दिल से इस किताब को लिखा है। सफलता नहीं सफलता पे मुझे पता है, जीवन का एक रूल है कि लगे रहिएगा सफलता मिल जाएगा। इस किताब, ये किताब सफल हो चाहे नहीं हो, मैं उससे बिल्कुल डीमोटिवेट होने वाला नहीं हूँ, क्योंकि वो चाइनीज़ बैम्बू ट्री की कहानी जब आप पढ़िएगा, आपने शायद सबने सुनी होगी, एक बार और सुना देता हूँ कि उस चाइनीज़ बैम्बू ट्री को आप ज़मीन में गाड़ दीजिए उसका बीज, और छः साल तक डेली पानी दीजिए, कुछ भी बाहर नहीं आएगा। छः साल तक आपको पानी डेली देना है, नहीं दीजिएगा पानी तो बीज मर जाएगा। और उसके बाद दो हफ्तों तीन हफ्तों में वो पेड़ बहुत तेज़ी से निकलता है और लगभग एक महीने में वो पेड़ लगभग सत्तर अस्सी फीट का हो जाता है। तो ये जीवन के साथ भी है। आप कोई भी काम शुरुआत करेंगे तो हम लोग डे वन को सोचते हैं कि साइकिल का हैंडल पकड़ा हमने और ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत के आ जाएं कल। नहीं, समय देना पड़ेगा, जितना समय पर्याप्त समय देना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, अपने नर्व सिस्टम पे कंट्रोल करना पड़ेगा कि नहीं मैं समय, मुझे इसमें समय लगेगा। आज भाला लेके हम लोग नीरज चोपड़ा बनने चले जाएं कि आज भाला ले लिया, दो भाला फेंका और चलो हम लोग दिमाग में ओलंपिक ले आते हैं, लाएं ओलंपिक, लेकिन उतना प्रैक्टिस करें, दिन में कम से कम हजार बार भाला फेंके अगले दो साल तक, तब आप ड्रीम कीजिएगा। तो जीवन में आप जो चाहिए वो पा सकते हैं। जिन खोजे तिन पाइया गहरे पानी पैठ, जो चाहिए वो पा सकते हैं, लेकिन उतनी मेहनत करने को तैयार हो जाइए, एक बार उतना पसीना निकालने को तैयार हो जाइए, आप सफल जरूर हो जाइएगा। ओके, चलिए बाय।